बच्चों, आज हम थर्ड चैप्टर परमाणु एवं अणु एटम एंड मॉलिक्यूल्स के बारे में अध्ययन करेंगे। तो सबसे सर्वप्रथम ये बताया गया, महर्षि कणाद ने प्रतिपादित किया कि हम द्रव्य या पदार्थ जो है उस पदार्थ को विभाजित करते जाएँ तो वह छोटे छोटे कणों के अंदर इनके बढ़ता चला जाता है और अंत में एक ऐसी स्थिति आ जाती है, एक ऐसी सीमा आती है कि प्राप्त कण को और पुनः विभाजित नहीं किया जा सकता। तो वह सूक्ष्मतम कण जिसे और अधिक छोटे इनकी कणों में विभाजित नहीं किया जा सकता, उसे इनकी परमाणु नाम दिया, परमाणु कहते हैं। इसी प्रकार से अन्य भारतीय दार्शनिक पकुदा कात्यायन है, उसने भी इनकी कहा कि कण सामान्यतः संयुक्त रूप में पाए जाते हैं, जो हमें द्रव्यों के भिन्न भिन्न रूप को प्रदान करते हैं। इसी प्रकार से इनकी ग्रीक दार्शनिक डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस ने भी इनकी सुझाव दिया कि द्रव को विभाजित करते जाएँ तो एक ऐसी स्थिति आ जाएगी कि प्राप्त कण को पुनः विभाजित नहीं किया जा सकता और इस अविभाज्य कण को ही परमाणु कहते हैं। इस प्रकार से इनकी परमाणु के बारे में ये जानकारी दी गई। अब आता है रासायनिक संयोजन का नियम। लवाइजी एवं जोसेफ एल प्राउस्ट ने बहुत अधिक प्रायोगिक कार्य के पश्चात रासायनिक संयोजन के नियम प्रतिपादित किए, जिसे इनके दो नियमों के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। उसमें पहला आता है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार जैसा कि इनकी टेबल में दिखाया गया है कि ये इनकी एक्स युगल है, ये इनकी वाई युगल है। तो इन दोनों युगलों में से एक एक युगल को अपन इनकी लेते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपने एक ये कोई भी इनकी शंकु आकार का फ्लास्क ले लिया और फ्लास्क के अंदर वाई का जो विलयन जो है वो हम इसके अंदर भर देते हैं। उसमें वाई, ये जो एक्स और वाई जो दिखा रखे हैं इनमें से कोई भी ले सकते हैं, उसी के संगत जो है उसका इनकी ग्रुप लेना पड़ेगा। तो जैसे हम इनकी इसके अंदर वाई विलयन जो है फ्लास्क के अंदर भर देते हैं। अब एक परखनली लेते हैं और उस परखनली टेस्ट ट्यूब के अंदर जो है एक्स जो विलयन है वो भर देते हैं। एक्स विलयन भरने के पश्चात इस परखनली को इस प्रकार से इनकी फ्लास्क के मुंह के पास इनकी बांध देते हैं डोर की सहायता से, ताकि ये दोनों द्रव आपस में मिले नहीं। अब फ्लास्क जो है उसको कॉर्क की सहायता से उसका मुंह बिल्कुल बंद कर दिया जाता है। अब फ्लास्क को थोड़ा सा इनकी तिरछा करते हैं, इस प्रकार से करते हैं कि इस फ्लास्क का विलयन जो है एक्स विलयन जो परखनली में भरा उससे इनकी मिल जाए। मिल इससे पहले हम इनकी इन दोनों का द्रव्यमान नोट कर लेते हैं।
अब यानी कि दोनों इसको फ्लास्क को इस प्रकार झुकाते हैं कि दोनों का विलयन आपस में मिल जाए। मिलने के पश्चात रासायनिक अभिक्रिया होती है और रासायनिक अभिक्रिया होने के पश्चात नए पदार्थ का निर्माण होता है। उसके पश्चात हम पुनः इसका इनकी द्रव्यमान जो है दोनों को इनकी ज्ञात करते हैं। तो रिएक्शन से पहले का द्रव्यमान और रिएक्शन के बाद में जो नया पदार्थ बना उसके पश्चात द्रव्यमान दोनों इनकी नियत रहते हैं, अर्थात द्रव्यमान संरक्षित रहता है। द्रव्यमान जो है अपन ऐसा कह सकते हैं कि द्रव्यमान का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश किया जा सकता है, इसे द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहते हैं। दूसरा आता है स्थिरानुपात का नियम। स्थिरानुपात के नियम लवाइजे और अन्य वैज्ञानिकों ने इस बात के ऊपर प्रकाश डाला कि मान लो कोई भी दो या दो से अधिक कोई भी यौगिक है, दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर के ना बना हुआ होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर और उन दो या दो से अधिक तत्वों से जो मिलकर के ना बना होता है यौगिक, उन, उनका तत्वों का जो अनुपात जो है वो एक स्थिर होता है, उसी अनुपात में मिले रहते हैं। जैसे मान लेते हैं कि जल है, जल के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन दोनों के द्रव्यमान का अनुपात एक अनुपात आठ होता है। चाहे जल का स्रोत कोई भी हो, चाहे कुआँ हो, तालाब हो, किसी से भी लिया गया हो। इस प्रकार यदि मान लेते हैं कि नौ ग्राम जल है, उसका अपघटन करते हैं तो उसमें से एक ग्राम जो है वो तो हाइड्रोजन और आठ ग्राम जो है वो ऑक्सीजन प्राप्त होगी, अर्थात एक अनुपात आठ के अनुपात में पाए जाएँगे। ऐसे ही यानी कि अमोनिया है, अमोनिया नाइट्रोजन और हाइड्रोजन इन दोनों के द्रव्यमान का अनुपात है चौदह अनुपात तीन के अनुपात में रहता है, किसी भी स्रोत से प्राप्त किया जाए। अर्थात प्राउस्ट ने ये इनकी इस नियम को इस प्रकार से व्यक्त किया कि किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमान के अनुपात में विद्यमान रहते हैं, इसे यानी कि स्थिर अनुपात का नियम कहते हैं। अब उसके बाद में डाल्टन जो हैं, डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत के अनुसार सभी इनकी द्रव्य जो हैं या सभी पदार्थ, चाहे वो तत्व हो, यौगिक हो या मिश्रण हो, सूक्ष्म कणों से मिलकर के ना बने होते हैं और उन सूक्ष्मतम कणों को कहते हैं परमाणु। डाल्टन के सिद्धांत की विवेचना इस प्रकार से हम कर सकते हैं। डाल्टन ने बताया कि सभी इनकी द्रव्य या पदार्थ परमाणुओं से मिलकर के ना बने हुए होते हैं और परमाणु जो हैं अविभाज्य सूक्ष्मतम कण होते हैं, इन्हें और अधिक छोटे कणों के अंदर विभाजित नहीं किया जा सकता और रासायनिक अभिक्रिया में न तो इनको सृजन कर सकते हैं और न ही इनका विनाश कर सकते हैं। दिए गए तत्व के सब परमाणु का द्रव्यमान और रासायनिक जो गुणधर्म जो होते हैं वो समान होते हैं और अलग-अलग तत्वों के परमाणु के द्रव्यमान और रासायनिक गुण धर्म जो भिन्न भिन्न होते हैं, अलग-अलग होते हैं।
भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग कर यौगिक बनाते हैं। जैसे कि अभी पढ़ा कि अमोनिया और हाइड्रोजन, अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है, जल के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, एक यानी कि पूर्ण संख्या के अंदर मिलकर के ना और बनाते हैं यौगिक। इसी प्रकार से इनकी किसी भी यौगिक में परमाणु की सापेक्ष संख्या एवं प्रकार जो है वो निश्चित होता है कि उसके अंदर उसी अनुपात के अंदर उतने ही इनके परमाणु मिलकर के ना उसका निर्माण करते हैं।